प्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं की कैसे आप अपने IQ Z9X Android मोईल फोन में अगर आपके मोईल फोन का वाइफाई जो है कनेक्टेड होने पर भी वाइफाई का इंटरनेट नहीं चल रहा है तो इस प्रारूम का आप सौल कैसे कर सकते हैं आज के में आपको डीटेइल में जान करी देने वालों तो चले यह आप यह बिडियो का हम इससे टाब करना है अब दिखिए इस पिज मापको इस तरीकेसे नीचे आना है नीचे आएंगे तो यहांपर आपको यह option मिल जाताा जीरो हो जाता है ठीक है अब आपको back page पे जाना है तो आपने जो meta service select किया थे तरफ इसी page में आपको उपर आना है ठीक है ना उपर आएंगे तो यहापर आपको option मिल जाता है देखने को android system android system पे tap करना है अब यहापर भी आपको storage and catch पे tap करना है, अब यहाँ पर भी clear catch का यह option tap करना है, तो यह भी आपका catch के similar data यह आपका zero हो जाता है, ठीक है, अब दीके अगला काम यह करना है, internet चालू करके mobile phone का setting page open करना है, सबसे उपर है यह search icon पे tap करना है, यहाँ पे सबसे उपर search बार में system update आपको लिखना है, नीचे system update का यह option show होता है, इसे tap करना है, अब दीके आप यह गलती से दूसरा option टैप हो गया, system update पे tap करना है, तो आपको इस वाले page पे कोई भी update का button या download install अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे tap करना है, फोन का software update करना है, ठीक है, अब दीके अगला काम यह करना है, अब आपको अपने mobile phone को reset करना है, दिखे mobile phone को reset आपको तब करना है, जब मेरे बताईवे पिछले process कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको phone को reset करना है, अदर्वाइस नहीं करना है, phone को reset करने के लिए phone का setting page open करिए, सबसे उपर आपको इस search icon पर tap करना है, यहाँ पर सबसे उपर search बार में reset आपको लिखना है, नीचे आपको यह option मिलता, erase all data factory reset इसे tap करना है, इसके अंदर आपको erase all data factory reset पर दुबारा tap करेंगे, तो इससे आपका phone reset हो जाएगा और आपकी problem solve हो जाएगी, लेकिन phone को reset करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है, पहली बात ही ध्यान रखने है, आपके phone में जितना भी data है उसका backup ले लिजे अपने phone में, और दूसरी बात ही ध्यान रखने है, आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करके रखना है, तो इस दो क काम पहले करने है, उसके बात phone को reset करने है, तो मेरे बतावे थरीका आपको use करने से आपकी problem solve हो जाएगी, ठीक है?